इस वीडियो में अपन मेनली देखने वाले हैं rate of rise of restriking voltage के बारे में और उसका एक्सप्रेशन ड्राइव करेंगे और भी देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, मतलब थ्योरी थ्योरी भी लिखी हुई है उन क्वेश्चंस के हिसाब से, ठीक है। तो देखो अपन को पढ़ना तो ये rate of rise of restriking voltage, तो उसके साथ अपन अपन एक चीज़ और पढ़ लेंगे क्या, AmplitudeFactor, छोटा सा टॉपिक है, क्योंकि ये जो दोनों चीज़ें हैं ना वो आती है characteristic of restriking voltage में, ठीक है ना। और characteristic of restriking voltage के से क्या होता है, जो circuit breaker की परफॉर्मेंस है उस पर फर्क आता है। तो characteristic of restriking voltage में दो कैरेक्टरिस्टिक है, एक तो AmplitudeFactor है, दूसरा rate of rise of restriking voltage है। AmplitudeFactor के दूसरे नाम भी देख लो, क्रेस्ट फैक्टर, पीक फैक्टर, ठीक है ना। ठीक है, सबसे पहले अपन AmplitudeFactor देखते हैं क्या होता है, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिख रखी है, लिखा है it is a ratio of peak of transient voltage to the peak of system frequency voltage, ठीक है। ज़्यादा ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, मैं आपको सिंपल से यहाँ बता देता हूँ, यहाँ आपको ज़्यादा समझ में आएगा। देखो ये अपना सिस्टम वोल्टेज था, ठीक है, आपने डायग्राम काफ़ी बार देखा होगा, ठीक है। और ये था अपना पीक, सिस्टम वोल्टेज का पीक, ठीक है। तो ठीक है, ये सिस्टम वोल्टेज का पीक, और ये दूसरा यहाँ जीरो करंट पे एक ट्रांजाइंट आया था, ठीक है, उसका पीक ये वाला। तो peak of transient voltage upon peak of system voltage, इसी को ही AmplitudeFactor बोलते हैं रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज में या फिर circuit breaker में, ठीक है ना। अब अपने मेन टॉपिक पे आ जाते हैं अपन, क्या, rate of rise of restriking voltage, ठीक है ना। इसको अपन RRRV भी बोलते हैं, ठीक है, rate of rise of restriking voltage. देखो इसकी डेफिनेशन पढ़ देता हूं मैं, आप बहुत ही सिंपल है। It is defined as a slope of steepness tangent of the restriking voltage curve. मतलब ये रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज कर्व है, ठीक है ना, ये रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज है। अब इस वोल्टेज की जो चढ़ाई है, ठीक है ना, जो चढ़ता हुआ कर्व है, अगर स्टीपनेस मतलब ढलान भी होता है, चढ़ाई भी होता है, लेकिन यहाँ पे अपन रेट ऑफ राइज पढ़ रहे हैं, तो चढ़ाई वाला जो कर्व है उस पर अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करूंगा, ठीक है ना, और उस टेंजेंट के स्लोप को क्या बोला गया है, rate of rise of restriking voltage. तो ये डेफिनेशन का सिंपल सा इतना सा मतलब है, ठीक है। अभी अपन आगे बढ़ते हैं। देखो मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, ये मैं आपको रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज बहुत ही अच्छी तरीके से समझा चुका हूँ, तो मैं आपको एक चीज यहाँ पे बता सकता हूँ बता देता हूँ। ये ऐसे अपना इंडक्टर लगा हुआ था और दूसरा ऐसे कैपेसिटर लगा हुआ था, और यहाँ पे अपने कॉन्टेक्ट थे, ठीक है ना, circuit breaker के, ठीक है, ये दोनों कॉन्टेक्ट है। अब अपन ने बोला जो वोल्टेज इस कैपेसिटर के अलोंग है वीसी, वही किसके अलोंग आया है, इस circuit breaker के कॉन्टेक्ट के अलोंग, ठीक है ना। तो अपना जो वोल्टेज, जो कैपेसिटर के अलोंग वोल्टेज था, वही वोल्टेज किसके अलोंग आया था, circuit breaker के कॉन्टेक्ट के अलोंग, ठीक है ना। और यही वो वोल्टेज क्या है, रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज कहलाया था अपना, जो इस यहाँ पे आर्क को वापस से रीस्टेब्लिश करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है ना। मतलब आग एक बार जीरो करंट पे एक्सटिंग्विश होएगी, लेकिन ये रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज क्या करेगा, उस आर्क को वापस लाने की कोशिश करेगा। तो ये जो वीसी था वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर, यही अपना क्या था, रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज। लेकिन अपन को क्या पढ़ना है, rate of rise of restriking voltage. तो देखो अभी अपन को पता है रेट ऑफ चेंज ऑफ का एक ऑपरेटर होता है डीवी बाई डी टी, ठीक है ना। और अपना चेंज किसमें लाना है, Restriking voltage में। अपन यही तो पढ़ रहे हैं rate of rise of restriking voltage. तो अपन को अपना rate of rise of restriking simply ये होता है कि rate of change of restriking voltage with increasing slope, मतलब स्लोप क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। अब देखो इसका एक्सप्रेशन निकाल लेते हैं, ठीक है। अब देखो एक्सप्रेशन कैसे निकालेंगे, ठीक है। उससे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं यहाँ पे, देखो ये rate of rise of restriking voltage है ना, ये आर्क को यहाँ पे तभी स्टेबलाइज कर पाएगा जब ये rate of rise of restriking voltage यहाँ की डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ से क्या हो, ज्यादा हो जाए। अगर rate of rise of restriking voltage dielectric strength से ज्यादा हो गया ना तो आर्क वापस से रीस्टेबलाइज कर पाती है, नहीं तो नहीं कर पाती। ये एक छोटा सा पॉइंट है जो आपको याद रखना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब देखो एक्सप्रेशन फॉर RRRV, ठीक है, RRRV बोलूंगा तो सही रहेगा। अब देखो अपन को पता है रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज की वैल्यू अपन ने ई मैक्स नि, नि, निकाली थी, E max one minus cos omega T. इसका डेरिवेशन वगैरह और पूरा मैं समझा चुका हूँ पिछले दो वीडियो में, बहुत ही अच्छी तरह से बहुत ही शानदार समझाया, आप देख लेना उसको जरूर। अब देखो अपन को इसका क्या चाहिए था, रेट, रेट ऑफ चेंज। तो rate of rise of restriking voltage क्या हो गया, D by D T of V C, ठीक है ना, इसका differentiation with respect to time. तो भैया सिंपल सा इस वी सी की जगह ये टर्म रख दो और इसका डिफरेंशिएशन कर दो, वन का तो जीरो हो जाएगा, कॉस ओमेगा टी का माइनस साइन ओमेगा टी, फिर वापस ओमेगा टी का कितना हो जाएगा ओमेगा। तो फाइनल अपने पास क्या बनेगा, E sine omega T into omega. तो अपने पास RRRV की वैल्यू क्या आ गई, E M omega sine omega T. अब देखो यहाँ से कितनी सारी चीजें पूछी जाती है, कितनी सारी तो नहीं, दो चीजें पूछी जाती है यहाँ से, सिर्फ यहाँ से। देखो rate of rise of restriking voltage voltage upon time था, है ना, तो ये वोल्टेज अपॉन सेकंड में मेजर करा जाएगा, लेकिन जनरली ये मेजर किया जाता है किलोवाट पर माइक्रो सेकंड में। तो एक तो आपको ये चीज याद रखनी है। दूसरा आप यहाँ से देख लो जो RRRV है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका है, ओमेगा के। ओमेगा अपनी नेचुरल फ्रीक्वेंसी जिसकी value one upon under root L C होती है। तो ये दूसरी चीज याद रखनी है, जैसे आपने कहीं बुक्स में पढ़ा होगा triple R V is directly proportional to natural frequency, ये लिख रखा है triple R V is directly proportional to omega, क्योंकि आपने ये एक्सप्रेशन देखा E M omega sine omega T, तो RRV किसके प्रोपोर्शनल है, ओमेगा के, ठीक है। ये चीज आपने देख ली। अब देख लो maximum value of RRV occur when, maximum value RRV की कब अकर होगी, ये RRV का अपने पास एक्सप्रेशन अपन ने ड्राइव कर लिया था, ठीक है। इस एक्सप्रेशन की मैक्सिमम वैल्यू कब होगी, जब साइन ओमेगा टी अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे आए। अब साइन ओमेगा टी अपनी मैक्सिमम वैल्यू कितनी अटेन कर सकता है, आपको पता है साइन का कर्व ये रहा, ये मैक्सिमम वैल्यू वन अटेन करता है, मतलब RRRV की मैक्सिमम वैल्यू तब होगी जब sine omega T one value attain करे, मतलब RRRV मैक्सिमम की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिंपली ई एम ओमेगा, ठीक है ना। अब वो कब होगी, जब sine omega T one value attain करे। अब साइन ओमे साइन थीटा वन कब होता है, जब theta equals to pi by T हो, पाई बाई टू हो, तो यहाँ पे थीटा की जगह कौन है, ओमेगा टी, तो मतलब omega T equals to पाई बाई टू, ठीक है। तो T equals to pi upon two omega. देखो ये भी पता है कि मैक्सिमम वैल्यू किस टाइम पे अटेन करता है, ये भी काफी बार क्वेश्चन आता है। तो वो कितना हो गया, ओमेगा अपॉन टू पाई, ठीक है। अब इस ऑप्शन में और भी चीजें होती है। अब ओमेगा की जगह अपन को पता है क्या लिख सकते हैं, natural frequency equals to one upon under root L C. तो ओमेगा की जगह लिख दो one upon under root L C, तो टी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, P under root L C upon sorry pi under root L C upon two. तो टाइम की वैल्यू एक ये होती है, ठीक है ना, ये भी आ सकता है ऑप्शन में। और देखो एक बहुत ही यूनिक चीज आती है, वो ये वाली आती है one upon four F N. Rate of rise of restriking voltage कब होती है, जब time equals to one upon F N O. F N क्या है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी। तो वो एक्सप्रेशन भी आप निकाल सकते हो, T equals to pi upon two omega आया, ओमेगा की वैल्यू अपन को पता होती है टू पाई एफ, ये पाई से पाई कैंसिल, टू टू जा फोर, तो ये one upon four F N हो जाता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखनी है। हेंस अपनी maximum value of R R V क्या निकल के आई थी, E M upon E M into omega, ठीक है ना। ओमेगा क्या थी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी, मतलब इसको अंडर रूट एल सी भी लिख सकता हूँ। तो ये भी काफी बार ऑप्शन में आता है, वो rate of triple R V की मैक्सिमम वैल्यू पूछता है, तो ये ऑप्शन में ये दिया हुआ होता है, तो आप इसको भी ध्यान रखना, ठीक है। अब देखो value of triple R V depend upon, ये भी काफी बार पूछा जाता है। और देखो कैसे कैसे इस पे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से क्वेश्चन आते हैं, वो मैंने सारे कर रखे हैं, मतलब लिख रखे हैं। ये देखो ट्रिपल आरवी मैक्सिमम, ये मैक्सिमम गलत लिख दिया, अपन देख रहे हैं कि ट्रिपल आरवी की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है, ना कि ट्रिपल आरवी मैक्सिमम की, ठीक है। तो ट्रिपल आरवी की वैल्यू डिपेंड करती है ई एम ओमेगा पे। ई एम क्या है अपना, रिकवरी वोल्टेज। देखो ये सिस्टम वोल्टेज है जो कॉन्टेक्ट के अलोंग ट्रांजाइंट के डाई आउट होने के बाद स्टेबलाइज हो जाता है, ठीक है ना, उसको अपन क्या बोलते हैं, रिकवरी वोल्टेज, और ये वही वैल्यू देता है अपन को, तो ठीक है ना। तो ये क्या है, तो अपन यहाँ से बोल सकते हैं कि जो ट्रिपल आरवी की वैल्यू है वो एक तो डिपेंड करती है रिकवरी वोल्टेज पे, दूसरा ओमेगा मतलब नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन पे, ठीक है ना। तो ये तो हो गई बड़ी बात। अब देखो नेचुरल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है, omega N equals to one upon under root L C, मतलब अपनी जो ट्रिपल आरवी की वैल्यू है वो एल और सी पे भी डिपेंड कर रही है, आप यहाँ से ये भी बोल सकते हो, hence on inductance and capacitance. मतलब ये आपने एग्जाम में देखा होगा ट्रिपल आरवी की वैल्यू में ऑप्शन दिया हुआ था, क्या इंडक्टेंस पे डिपेंड करती है, क्या कैपेसिटेंस पे डिपेंड करती है, या दोनों पे डिपेंड करती है, तो अपन को दोनों लगा के आना है, ठीक है। तो आपने ये वाली चीज़ भी देखी होगी। अब देखो इसके आगे भी बढ़ चुके हैं कि कैसे क्वेश्चन पूछते हैं। देखो अपन को पता है जैसे लाइन की लेंथ इंक्रीज होती है, एल और सी की वैल्यू चेंज होती है, ठीक है ना, मतलब लाइन की लेंथ को इंक्रीज करने पे एल और सी की वैल्यू इंक्रीज होती है। अब देखो एल और सी की वैल्यू जब इंक्रीज होगी तो ओमेगा इक्वल्स टू होता है one upon under root L C, मतलब एल और सी की वैल्यू इंक्रीज तो ओमेगा की वैल्यू डिक्रीज, और ओमेगा प्रोपोर्शनल होता है ट्रिपल आर वी के, तो अगर ओमेगा की वैल्यू डिक्रीज तो ट्रिप तो ट्रिपल आर वी की वैल्यू भी क्या होगी, डिक्रीज। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, मतलब मैं आपको सिंपल सा बता दूं, अगर line length of line ज़्यादा होगी तो RRRV की वैल्यू कम होगी, और लेंथ ऑफ लाइन अगर कम होगी तो RRRV की वैल्यू ज़्यादा होगी। और अपन को पता है Rate Of Rise Of Restriking की वो वैल्यू की अपन को क्या रखनी है, कम, ठीक है ना। तो देखो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अपन ये वाली पॉइंट भी बोल सकते हैं, from the RRV point of view fault in short transmission line is more severe. जो ट्रांस जो शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइंस होती है उनमें जो फॉल्ट होते हैं वो मे ज़्यादा सिवियर होते हैं, खतरनाक होते हैं, क्योंकि शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन हुई तो एल और सी की वैल्यू कम होगी, एल और सी की वैल्यू कम हुई तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी की ज़्यादा वैल्यू होगी और rate of rise of restriking voltage की वैल्यू ज़्यादा होगी, मतलब आर्क स्ट्राइक होने के चांस ज़्यादा होंगे, क्योंकि RRV बहुत वो रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है डाइलेक्ट्रिक डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की वजह के, के कंपैरिजन में, ठीक है ना। अब एक और कंडीशन देख लो, वो ऐसे भी पूछ सकता है, for a short circuit near the near the power station bus bar, ठीक है ना। एक शॉर्ट सर्किट हुआ है कहाँ पे, पावर स्टेशन बस बार के पास, तो पास में ही हो गया, तो C being small and the natural frequency will be high. C small, वापस से वही चीज, सी स्मॉल तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी हाई, तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी हाई तो RRV क्या होगा, एक लार्ज वैल्यू अटेन करेगा। तो अपन यहाँ से बोल सकते हैं thus the worst condition for the circuit breaker would be when the fault place near the bus bar. तो आपको ये वाली चीज़ भी याद रखनी है, ठीक है, ये लिख भी रखिए, आप इसको पढ़ लो अच्छी तरह से। Thank you.